पेस्ट करना यानी किसी सेल को एक जगह से दूसरा या तो उसकी कॉपी बनाना या फिर कट करके दूसरी जगह ले जाना। अब तक आपने यही सीखा है। और हम वर्ड में भी अक्सर करके यही करते आए हैं कि हम कहीं से किसी सेल को कट या कॉपी करते हैं और दूसरी जगह ले जाने के लिए उसको पेस्ट करते हैं। लेकिन ये पेस्ट स्पेशल क्या है, इसमें ऐसा क्या स्पेशल है, तो आइए जान लेते हैं। अभी यहाँ पर हमसे ये कहा जाता है कि ये जो पहली वाली टेबल है इसमें आप पाँच जोड़ दीजिए या पाँच घटा दीजिए या पाँच का भाग दे दीजिए पूरी टेबल में। तो आप क्या करेंगे, एक एक करके करेंगे, जैसे कि आप कैलकुलेटर ले लेंगे और एक एक करके जोड़ना शुरू करेंगे। ये तो बहुत सिंपल है, इसलिए आप बड़े आराम से इसको जोड़ के बता सकते हैं कि ये सब पंद्रह हो जाएगा, ये सर बीस हो जाएगा, ये सॉरी ये पच्चीस हो जाएगा, ये पैंतीस हो जाएगा और ये पचपन हो जाएगा। लेकिन अगर ये टेबल सौ या दो सौ से ऊपर होती तो आप ये कैसे करते? ये पेस्ट स्पेशल फंक्शन के लिए एक सेकंड का काम है। आप यहाँ पर पाँच लिख लीजिए, इसको कॉपी कीजिए। ये कमांड तभी खुलेगी जब आप कॉपी या पेस्ट कुछ भी यूज़ कर लेंगे। अब देखिए पहले नहीं थी, अब ये आ गई है। यहाँ से पेस्ट स्पेशल कीजिए, सॉरी इसको सेलेक्ट कीजिए, कॉपी करने के बाद में यहाँ से पेस्ट स्पेशल का यूज़ कीजिए। यहाँ पर है ऐड। अब मुझे इसमें पाँच सभी में जोड़ना है, ये वाला जो सेल है वो मुझको इन सभी में जोड़ना है, तो मैंने यहाँ से ऐड को यूज़ किया और ओके। ये देखिए मैजिकली पाँच डिजिट इन जो सारे और डिजिट नंबर्स लिखे हुए थे उन सभी में जुड़ गया। इसी तरीके से अगर आप चाहें तो इसको घटा भी सकते हैं। इसको यहाँ से कॉपी कमांड अभी भी इस पर अप्लाई है, दोबारा जाइए, फिर पेस्ट स्पेशल कीजिए, सबट्रैक्ट यूज़ कीजिए यानी घटाना, ओके। ये देखिए पाँच घट गया, या पाँच के अलावा और कोई भी नंबर होता तो वो घट जाता। अब देखते हैं इसको हम मल्टीप्लाई करके, हमने ये सेल, अब इस सेल से हम चाहते हैं कि ये सब कुछ मल्टीप्लाई हो जाए। ये देखिए कॉपी, इनको सेलेक्ट कीजिए जिनमें मल्टीप्लाई करना है, पेस्ट स्पेशल मल्टीप्लाई, ये देखिए सभी कॉलम मल्टीप्लाई हो गए दो से। इसी तरीके से आप डिवाइड भी कर सकते हैं। अभी तक ये कॉपी कमांड यहाँ पर लगी हुई है, आपको कॉपी ज़रूर करना होगा। जिस भी सेल को आप पेस्ट स्पेशल के लिए यूज़ करें उसे कॉपी ज़रूर करें। अब यहाँ पर हम यूज़ करेंगे डिवाइड, इन चारों कॉलमों को हमने सेलेक्ट किया, पेस्ट स्पेशल डिवाइड, ये देखिए दो से भी सारे नंबर्स डिवाइड हो जाएंगे। हम उसी पोजीशन में आ गए जहाँ से हमने शुरू किया था। अब ये तो हो गया पेस्ट स्पेशल, पेस्ट स्पेशल में ये सारी चीज़ें जोड़ना, घटाना, भाग देना और गुणा करना, ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसके कुछ और भी यूजेस हैं, जैसे कि यहाँ पर इस सेल में जिसका नाम है सी नाइन, इसमें फॉर्मूला लगा हुआ है sum C five to C eight, यानी हमने सी फाइव से लेके सी एट के जो सारे सेल्स हैं, जो एक रेंज है, हमने उसको यहाँ पे सम किया हुआ है। अब हम चाहते हैं कि ये जो सम जो वैल्यू है हमारी 110 जो वैल्यू आ रही है वो हम इसको यहाँ पे पेस्ट कर रहे हैं। अगर आप सिंपली इसको पेस्ट करेंगे कॉपी करके तो ये जो वैल्यू है ये यहाँ पर नहीं आएगी, या सी आ गया। लेकिन हमें यहाँ पे ये पेस्ट करना था 110, तो ये क्यों नहीं आया? ये इस वजह से नहीं आया क्योंकि अभी जो आपने साधारण तरीके से इसको कॉपी किया था तो उस समय जो कॉपी हुआ था वो फार्मूला कॉपी हुआ था। यहाँ पर आप देखिए ई नाइन में फार्मूला कॉपी हुआ है, सी नाइन वाला। लेकिन हमको यहाँ पे वैल्यू चाहिए थी तो इसके लिए हम इसको कॉपी तो कर लेंगे, लेकिन पेस्ट कर करते समय हम इसको पेस्ट स्पेशल ऑप्शन यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वैल्यू। अगर हमें फार्मूला चाहिए था तो हम फार्मूले पे टिक करेंगे, लेकिन हमें यहाँ पर वैल्यू चाहिए तो इसलिए हम यहाँ पे टिक करेंगे वैल्यू। और ये देखिए, जो इस सेल की वैल्यू थी वो इसमें आ गई, ना कि फार्मूला। तो फार्मूला जहाँ पर आपको कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत पड़े, जहाँ पर आपको ज़रूरत पड़े कि सेल्स के फार्मूला ना आए, केवल वैल्यू आए, तो वहाँ पर आप पेस्ट स्पेशल को यूज़ कीजिए। इसी तरीके से बात आती है फॉर्मेट की। फॉर्मेट में आप जानते ही हैं, फॉन्ट होता है, फॉन्ट साइज़ होता है, बैकग्राउंड कलर होता है, फॉन्ट कलर होता है, ये सारी चीज़ें फॉर्मेट में आती हैं कि उसका डिज़ाइन कैसा है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये वाली जो फॉर्मेट है सेम इसके ऊपर पेस्ट हो जाए, तो बस इसको यहाँ से कॉपी कर लीजिए और फिर वही पेस्ट स्पेशल। ये कुछ कुछ फॉर्मेट प्रिंटर की तरह भी है, जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था। पेस्ट स्पेशल फॉर्मेट्स, ये देखिए इसकी जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे पेस्ट हो गई। इसी तरीके से फार्मूला भी आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ से हमने ये फार्मूला लिया, इसको कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल को यूज़ किया फार्मूला, ओके। तो ये फार्मूला जो यहाँ पे लगा हुआ था वो सेम यहाँ पे आ गया। सेम नहीं आया एक्चुअल में, ये फार्मूला इन सेल्स के लिए लगा हुआ था, जो हमने पेस्ट किया वही फार्मूला आप इन सेल्स के लिए लग गया। तो आशा है आप पेस्ट स्पेशल का यूज़ सीख गए होंगे। इसके पहले दो फंक्शन हम बता चुके थे, जो कि इसके ब्लैंक और ट्रांसपोज था, वो पिछले वीडियो में आपको हमने बताया था। इस वीडियो में हमने इसको पेस्ट स्पेशल के ये तीन चार यूज़ और बताए हैं। आशा है ये आपके ज़रूर काम आएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमें कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।